नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। गैंगस्टर से राजनेता बने atiq ahmed के बेटे असद और उसका सहयोगी जिसका नाम गुलाम था, दोनों umesh pal हत्याकांड के सिलसिले में पुलिस के द्वारा वांछित थे और गुरुवार को झांसी में एक मुठभेड़ में मारे गए। असद पर umesh pal के कथित अपहरण का आरोप था। umesh pal की 24 फरवरी को प्रयागराज में अपने दो पुलिस गार्डों के साथ गोली मारकर हत्या कर दी गई थी और उमेश 2005 के राजू पाल हत्या मामले में एक चश्मदीद गवाह था जिसमें atiq ahmed मुख्य आरोपी थे। इन गैर न्यायिक हत्या, जिन्हें लोकप्रिय रूप से मुठभेड़ के रूप में जाना जाता है, पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने कानून प्रवर्तन एजेंसियों द्वारा शक्ति के किसी भी दुरुपयोग को रोकने के लिए उचित दिशा निर्देश जारी किए हैं। अब supreme court ने इस मुठभेड़ पर क्या-क्या बातें कही है या क्या-क्या दिशा निर्देश दिए हैं, जरा उस पर हम एक नजर डालते हैं। 23 सितंबर 2014 को People's Union for Civil Liberties बनाम महाराष्ट्र राज्य मामले में तत्कालीन सीजेआई आर एम लोढ़ा और रोहिंटन फली नरीमन की पीठ ने एक विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए जिसको लॉ फोर्स एजेंसी के द्वारा पालन करने की बात की गई है। आइए हम देखते हैं कि वो दिशा निर्देश कौन-कौन से हैं। बात करते हैं एक एक दिशा निर्देश। पहली बात कि जब भी पुलिस को आपराधिक गतिविधियों या गंभीर आपराधिक अपराध से संबंधित गतिविधियों के बारे में कोई खुफिया सूचना या जानकारी मिलती है तो लिखित रूप में, चाहे वह विशेष रूप से केस डायरी में हो या किसी इलेक्ट्रॉनिक रूप में हो, उसे रखा जाना चाहिए। वहीं supreme court दूसरे दिशा निर्देश में यह बात कहती है कि यदि कोई आगाह करता है किसे, पुलिस को, या पुलिस को कोई खुफिया जानकारी मिलती है और उसके बाद अगर मुठभेड़ होती है तो पुलिस द्वारा आग्नेयास्त्रों का उपयोग किया जाता है और उसके परिणामस्वरूप मृत्यु हो जाती है, तो उस आशय की एक प्राथमिकी दर्ज की जानी चाहिए और उसे बिना किसी देरी के सीआरपीसी की धारा एक सौ सत्तावन के तहत अदालत में भेज दिया जाना चाहिए। अपने अगले दिशा निर्देश में supreme court ने यह बात कही कि घटना मुठभेड़ की एक स्वतंत्र जांच सीआईडी या किसी अन्य पुलिस स्टेशन की पुलिस टीम द्वारा एक वरिष्ठ अधिकारी की देखरेख में की जानी चाहिए। और यहां पर वरिष्ठ अधिकारी के संदर्भ में यह बात कही गई कि मुठभेड़ में शामिल जो पुलिस दल के प्रमुख हैं उनसे कम से कम एक रैंक ऊपर के या वरिष्ठ अधिकारी होने चाहिए। वहीं आगे supreme court यह बात कहती है कि जांच करने वाली जो टीम है वह कम से कम पीड़ित की पहचान करने, खून से सने मिट्टी, बाल, रेशे और धागे आदि सहित मौत से संबंधित साक्ष्य सामग्री को बरामद करने और संरक्षित करने की कोशिश करे। फिर आगे यहां पर supreme court ने दिशा निर्देश में यह बात कही कि जांच करने वाली जो टीम है और चश्मदीद जो गवाह हैं उन चश्मदीद गवाहों की पहचान करे और उनके बयान को जुटाए और मौत के कारण, तरीके, स्थान और समाज के साथ साथ किसी भी पैटर्न या अभ्यास का वो निर्धारण करे जो मौत का कारण हो सकती है, मतलब जिस अभियुक्त या जिस आरोपी की मौत हुई इनकाउंटर में उसकी बात। साथ ही साथ Supreme Court ने यह बात भी कही कि सीआरपीसी की धारा 176 के तहत पुलिस फायरिंग के दौरान मौत के सभी मामलों में अनिवार्य रूप से एक मजिस्ट्रेट जांच की जानी चाहिए और इसकी रिपोर्ट न्यायिक मजिस्ट्रेट को भेजी जानी चाहिए जो सेक्शन 198 के तहत उनके अधिकार क्षेत्र में आती है। वहीं नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के संदर्भ में दिशा निर्देश जारी करते हुए Supreme Court ने यह बात कही कि nhrc की भागीदारी तब तक आवश्यक नहीं है जब तक कि स्वतंत्र और निष्पक्ष जांच के बारे में गंभीर संदेह न हो। हालांकि घटना की जानकारी बिना किसी देरी के nhrc या राज्य मानवाधिकार आयोग को भेजी जानी चाहिए, चाहे मामला जैसा भी हो। फिर आगे Supreme Court का यह कहना है दिशा निर्देश के अंतर्गत कि जो घायल अपराधी है या पीड़ित है उनको चिकित्सा सहायता प्रदान की जानी चाहिए और उसका बयान मजिस्ट्रेट या चिकित्सा अधिकारी द्वारा फिटनेस प्रमाण पत्र के साथ दर्ज किया जाना चाहिए। दिशा निर्देश में Supreme Court ने आगे बात कही है कि घटना की पूरी जांच के बाद रिपोर्ट को सीआरपीसी की धारा 173 के तहत सक्षम अदालत को भेजा जाना चाहिए और साथ ही जो जांच अधिकारी द्वारा प्रस्तुत चार्जशीट के अनुसार मुकदमे को जल्द से जल्द पूरा किया जाना चाहिए। साथ ही साथ अगर मान लें कि अपराधी की मृत्यु हो जाती है उस इनकाउंटर में, तो इस मृत्यु की स्थिति में कथित अपराधी और पीड़ित के निकट संबंधी को जल्द से जल्द सूचित किया जाना चाहिए। दिशा निर्देश में आगे जो अधिकारी हैं उनसे संबंध में जो बात कही गई उस पर देखिए क्या बात कही गई कि अगर जांच के निष्कर्ष में रिकॉर्ड में आने वाली सामग्री या साक्ष्य से पता चलता है कि मौत भारतीय दंड संहिता के तहत अपराध में आग्नेयास्त्र के इस्तेमाल से हुई है, तो ऐसे अधिकारी के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई तुरंत की जानी चाहिए और उसे निलंबित किया जाना चाहिए। साथ ही साथ शीर्ष अदालत ने यह भी कहा कि मुठभेड़ की घटना के तुरंत बाद संबंधित अधिकारियों को पदोन्नति या तत्काल वीरता पुरस्कार नहीं दिया जाना चाहिए। और साथ ही साथ दिशा निर्देश में यह बात भी कही गई कि यदि पीड़ित के परिवार को यह पता चलता है कि जो उपरोक्त मतलब ऊपर अभी जो हमने बात कही है कि जो दिशा निर्देश दिए गए उन दिशा निर्देश से संबंधित प्रक्रिया का अगर पालन नहीं किया गया है तो किसी भी पदाधिकारी या दुर्व्यवहार या स्वतंत्र जांच या निष्पक्षता की कमी का कोई पैटर्न मौजूद है तो फिर वह घटना स्थल के क्षेत्राधिकार में आने वाले सत्र न्यायाधीश को शिकायत कर सकता है। साथ ही साथ इसमें यह भी बात कही गई है कि जो पुलिस मुठभेड़ में मारे गए जो पीड़ित हैं या जो अपराधी उनके आश्रितों को दिए जाने वाले मुआवजे के संबंध में सीआरपीसी की धारा तीन सौ सत्तावन ए के तहत प्रदान की गई योजना को लागू किया जाना चाहिए। इस दिशा निर्देश के बाद शीर्ष अदालत ने उत्तर प्रदेश सरकार को गैंगस्टर विकास दुबे की हत्या की जांच करने का निर्देश दिया था, जिसे मध्य प्रदेश से ले जाते समय कथित तौर पर भागने की कोशिश के बाद पुलिस कर्मियों ने गोली मार दी थी। अब अगला सवाल ये होता है कि encounter से संबंधित जो गाइडलाइन इशू किए गए हैं उस पर nhrc का क्या कहना है। तो देखिए, जस्टिस वेंकटचलैया जो उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में भारत के मुख्य न्यायाधीश थे, मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के चेयरमैन के रूप में सभी मुख्यमंत्रियों को लिखा कि कमीशन को लगातार आम जनता से जुड़े सदस्यों और गैर सरकारी संगठनों से ये शिकायतें मिल रही हैं कि पुलिस द्वारा फेक encounter की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। अब बजाय इसके कि उनके खिलाफ कानूनी तौर पर आगे की प्रक्रिया का पालन किया जाए, मतलब ये कि किसी भी अपराधी या आरोपी के खिलाफ कानूनी तौर पर आगे की प्रक्रिया का पालन किए बिना पुलिस द्वारा फेक encounter किया जा रहा है। वहीं जस्टिस वेंकटचलैया ने आगे ये बात कही थी कि केवल दो ही ऐसे घटनाक्रम में जिसमें ऐसी हत्याओं को अपराध की श्रेणी में शामिल नहीं किया जा सकता है। पहला, उन्होंने ये बात कही कि अपने खुद की रक्षा के लिए किसी को मारा जाए, और दूसरी बात उन्होंने ये बात कही कि आईपीसी की धारा 46 के तहत पुलिस को बल प्रयोग करने का अधिकार दिया जाता है जिसमें किसी की मृत्यु भी हो सकती है, जबकि ऐसा किसी ऐसे अपराधी को पकड़ने के लिए किया जाए जिसने ऐसा कोई कृत्य किया हो जिसमें सजा मृत्युदंड या फिर आजीवन कारावास हो। इन्हीं प्रावधानों के परिप्रेक्ष्य में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को समय-समय पर यह सुनिश्चित करने को कहा कि encounter में होने वाली मौतों में दिशा निर्देश का पालन करें। और क्या पालन करना है उन दिशा निर्देशों को जरा हम देखते हैं। पहले दिशा निर्देश कि जब किसी पुलिस स्टेशन के इंचार्ज को किसी पुलिस encounter की जानकारी प्राप्त हो तो वह इसको तुरंत रजिस्टर में दर्ज करे। दूसरा दिशा निर्देश कि जैसे ही किसी तरह के encounter की सूचना मिले और फिर उस पर किसी तरह की शंका जाहिर की जाए तो उसकी जांच करना जरूरी है। जांच दूसरे पुलिस स्टेशन की टीम या राज्य की सीआईडी के द्वारा की जानी चाहिए। अगर हम तीसरे दिशा निर्देश की बात करें कि अगर जांच में पुलिस अधिकारी दोषी पाए जाते हैं तो मारे गए लोगों के परिजनों को उचित मुआवजा मिलना चाहिए। वहीं चौथे दिशा निर्देश के अंतर्गत यह बात कही गई कि जब कभी पुलिस पर किसी तरह के गैर इरादतन हत्या के आरोप लगे तो उसके खिलाफ आईपीसी के तहत मामला दर्ज होना चाहिए। घटना में मारे गए लोगों की तीन महीने के भीतर मजिस्ट्रेट जांच होनी चाहिए। और पांचवें दिशा निर्देश की हम बात करें तो घटना में मृत लोगों के तीन महीने के भीतर मजिस्ट्रेट जांच हो। और छठे दिशा निर्देश की बात करें तो encounter में मौत की रिपोर्ट 24 घंटे में nhrc को सौंपी जाए। अब उत्तर प्रदेश में हुए हालिया इस encounter पर आगे क्या कानूनी स्थिति रहती है यह कुछ दिनों में स्पष्ट हो पाएगा, परंतु इन सब के बीच यह हमेशा से जरूरी रहेगा कि चाहे हम बात करें राज्य की या हम बात करें नागरिक की, तो कानून के शासन को स्थापित करने के आदर्शों का पालन हमेशा से किया जाना चाहिए।
इसके साथ ही हम इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.